बहुत इस्तकार जो गुरू रूप गुरू स्वारे खालसा जी हो आव सब दो पहला गुर देपास शादी बक्षी होई प्वित्तर फद्दे बलांद करिए प्यार साहता खणा जी वाहिगू जी का खालसा वाहिगू जी की फद्दे गुरू ते एक बहादर साब देए चारसो साला शिताब दी मना रहे हैं ते अक्सर तुसी वेख्या होईगा के साड़े बहुच सारे परचारे, साड़े बहुच सारे टाडी वीर, साड़े बहुच सारे लेक्षर करन वाले अक्सर जद़ों औरंग जब देवलों गुन। टेक बहादर साप जop नूं शहीद करंदी गाल कर देने ता किते न किते एक परमान जरूर देने के औरंग जब ता इना ज़्यादा जुलमी सी, इना ज्यादा जालम सी कि उसनेता सरमद वर गे फकीरां दावी सेर कलम कर देता। सरमद कौन सी, कित्थों दा सी, हिंदोस्तान दे विच की में आया। मेरी ख्याल देनाल ओदी जानकारी होनी सानू बहुत जरूरी है। क्योंके जेस्वेले औरिंजेव ने दारूल हर्बतों दारूल इसलाम दा जड़ा सुपना सी उपूरा करना शुरू कीता। पाव के एक ऐसा देश बनाया जावे जी दे विच्च शरादे अंसार सारे कनून होन। ते सारे लोक जेडे उस देश दे वसनीक होन। उस सारे बशिंदे जेडे ने किसे ने किसे रूप दे विच्च शरादे पाबांद होन। और ऐसे करके ही उनने बाकी तर मानूं चाहे हिंदू तरम दी गालों दी है जा होर फिर्क्यां दी गालों दी है उसने किसे ने किसे रूप दे विच इमें दे फरमान अपने फौईदार एहल कार ते जड़े अलाकियां दे हाकम सी उनना दे राहीं जारी करवा दिते के सारे लोग आपको अपने मूँ तरन उचड़ के दिन इसलाम दे विच आ जाए जदो सी सरमाददी काल कर दे हैं जदो सब तो पहला ता जड़ा सरमाद है एदा परवार जड़ा है जाएदा परवार के पछोकड़ वेखी है ता एदा जड़ा परवार है पहला अरमीनिया दा रहन वाला सी अरमीनिया तो बाद दे विच एपरवार जड़ा सीगा एरान आगया ते एस नू सरमाद कशानी वी क्या जानदा है क्योंके एस दा जड़ा जड़ा जनम है कशान शेहर दे विच होया इस करके सरमाद कशानी वी आज़ा है सरोत वाखवाख ने कोज सरोत तांदे विच एदा पूरा नाम जड़ा वो सियद एमद समराद भी लिख्या गया है कोश्था वाँदे उपर मुहम्मद समराद शबद भी जड़ा हो ओंदा है वो एस करके होंदा है कि पहला एपरवार जहुदी सी मैं तरनों दास्तों है कि अर्मीनिया दा जहुदी परवार सी जिसने इसलाम नो तारन कीता ते एरान आके वस्या किते वज्यों ए जिस तरह जहुदी होंदे ने ए तनाड और वपारी संद तो एजड़ा समरद है ए जड़ा सिरमद है एज जेसवे ले वड़ा होया ताँ एसने इसलाम दी जिरी विद्या है ओ लई ये इसने सद्रू दीन तो जिरी सद्रू दीनने एनना धी कोलों लेग रहन करन दा जड़ा जिकर है सानू दबस्ताने मजाहिब जी मुअसन फान दी लिकी कताब है उर्दे विचे सर्मद्यन एक चैप्टर है जी दे विचे जिथे। वो एस वे उस वकत दे विच इसलाम दे कोई बड़े मशूर दानश मांदे जाँ चंगे उस्ताद जड़े होनगे जिनना दे को लो सरमदने जड़ी सी वो बचपन तो लेके जवानी तक विद्या ग्रहन कीती और इसलाम दे तरम दे विच कहा सग्दियों के पूरी तरम दे नाल उपा बंद होया उस तो बाद उस दे विचार जड़े ने उस सूफी वादवाल चले गे इन आ विचार दे चल दे चल दे चल दे ही उस ने नाल नाल ही अपना वपारक किता जारी की रखे है ते वपारकरन दे वास्ती ओह हिंदोस्तान दे विच आया उन जिस वेले ओह हिंदोस्तान दे विच आउंदा है ते ओधी आमद दे बारे पकी कोई तारीक ता साड़ी को नहीं है पर एह मन्या जानदा है कि तकरीबन सन सोला सो ती कती दे विच ओ हिंदोस्तान दे विच आया ते एवी जिकर मिलदा है कि जो दो हिंदोस्तान दे विच आया ता ओस वेले ओस दी उमर जड़ी है चाली तो 41 साल सी सो जेकर ओस दी उमर ओस वेले चाली तो एकताली साल मननी जावेते फिर जड़ा सरमाद दा जनम है ओ पंदरा सो नबे इस वीदा पंड़ा है बहुत सारी हैं लिखतां देज पंदरा सो नबे ही है कुछ लिखतां देज विच सोला सो अठारा लिखिया हुआ है जो के एस कहा सकते हो के जड़ी गवाही दबस्तान ने मजाहिब दी है के सोला सो तेती चवती दे विच सरमाद लहौर शाहर दे विच सी फिर ओ ओ ए ठीक नहीं लग दी के तेरा चौदा साल दा बच्चा वा पार कर जड़ा हुए इरान तो हिंदोस्तान आ गया हुए सो एस करके जड़ी पंदरा सो नबे ईस वी उस दी जड़ी जड़ी जनम तरीक है वो काफी सही परतीत होगी है सो हिंदोस्तान जदो ओ पहुंचे है ते एस वेले जदो ओ बंदरगा तो अपने वपार दे वास दे आया है ते सब तो पहिलना नगर ठटा जड़ा पाकिस्तान दे विच है उस ने काफी समा अपना बतीत कीता है और ओ बतीत भी उसने सूफियां दे वांग कीता है कि उसने वपारवल ख्याल कट कीता है उस सूफियां दी मैफला दे विच ज़दा जन्दा रहा है और शुरू तो ही कोज सुरूत दास देने कि ओ अरबी और फार्सी जबान दे पर अनों बहुत ज़दा महारत हासल सी ते उनना समया दे विच जडियां बहुत वड्यमादियां मैफला ने उनना दे विच बड़ी अदब वाली जबान है और फार्सी नों ही मनन्या जानदा सी एस कररके फार्सी दे विच माहर होन करके ओ ऐसनों शायरी दा भी ऴूरी इनना महफलान दे विच जान दे दरान ही उस नो एक छोटी उमरदा जड़ा बच्चा सी उस नो मिलना मौका मिलिया जिस दा नाम अबे चंद सी उन जड़ा अबे चंद है उँ अपने आप दे विच कोई शायर नहीं है और उँ बाकी शायरा निया लिखिया हुई है गजला नजमाते शेरा नो इनने जादा वज़दे विच पढ़दा सी के सरमाद जड़ा सी का कह सकते हो के उस तो बहुत जादा पर बावत होया ते उस अबे चंद नो अपने नाल ही रख लिया एक है के जेड़ी रचना मैं रचूंगा उँ बोलनदाद का आरते रहा है और एदिच कोई शाकनी के बहुत सारे सरोत सानू सरमाद दे जीवन दे नाल जया उस दे जीवन तहास दे नाल बहुत सारे ऐसे सरोत मिल दे ने जिनना द जे जिकर एक के जो कुछ सरमाद लेखदा सी उनो वदिया रूप दे विच अबे चंद गोंदा सी अबे चंद जेड़ा हिंदू परवार दे विच्छ सरमाद जेड़ा पहला जहूदी सी बाद दे विच्छ मुसल्मान बढ़न तो बाद वो इसलाम दी कट्ड शराद दे बिचे शामल नहीं होया बलकि उसने सूफियां वाला जड़ा क्या सच्दियों के टांग जहां सूफियां वाला जड़ा अदब इस्तिकार जड़ा सीगा उसने उसनों कीदे दे तौरते परवान कर लिया। अबे चंदे वेचे जड़ा रिष्टा है वो शिग्ड उस्ताद वरगा मुरीद ते मुर्शिद वरगा पुत्तर ते पिता वरगा पुत्तर सी किसे तरह तरह जड़े अंग्रेजी तहास कारां दे वलनों ओस रिष्टे नू गल्त रंगा दिती गई है कोई सव्डिय आगरा आगरा तो बाद गोलकुणड़ा गोलकुणड़ा तो बाद हैधराबाद तो वह पर फिर गोलकुणड़ा रुकिया है इत थे एक एमेदी कटना वापरी क्योंकि बहुत जादा ओख़दे चिंतन दे विचरेंदा सी पर ओधी विचारता रजड़ी सी ओव सूफिया वाली सी इत थे एक जड़िया एहम कटना ओवापरी के जेस विले ओगोल कुंडा दे विच सी ता ओवस समय ओवस ने जड़ा उत्थों दा एक साशिक सी शेख मुहमद अबदुल्ला शायद उस ता नाम सी उस दे बारे जदो ओधी मुलाकात वाई थे उसने शेख मुहमद अबदुल्ला उनो ये गल कहा दिती कि तेरी मौत इस दिन हो जावेगी और शेख मुहमद अबदुल्ला ने सोचया के मौत ता होनी ही है ते क्यों ना फिर जड़ी इसलाम दी पित्तर जगा ओधी बालनो जियारत कीती जावे ते ओ समुन्दरी जहाई दे विच सवार होके ओधर नो चाले पया अजे पहुंचे आनी सी पर जड़ा दिन सरमाद दे वलो मौत दा दस्या गया सी गा ओधर जड़ा जहासी समुन्दर दे विच डूब गया ते ओ दे नाल गोल कुंडा दे लोकां दे विच एवी गाल बह वैसे एक गाल हो बहुत एहम है कोश कताब दे विच ये जिकर मिलदा है कि सरमाद जो दो हिंदोस्तान दे विच आया ते ये शाह पीख जाप पीखन शाह तो बहुत जादा पर बावत सी होन जे असी निजामी सिलसले लो वेख दे हैं जेड़ा दिली दे विच निजाम-द और फकीर शाह पीख जाप पीखन शाह सन ता ओ ओही सन जेड़े गुरते एक बहादर साब दे बहुत लिदीख सन ते कलगी तर पाच्छा गुर गोबिन सिंग महराई दे पर गठोन दे समय और कुजियां लेके पटने गए सी तो इसना मतलब की कितना किते जेड़े पीखन शाह ने यही जेड़े सरमाद दे नाल कह सकते हैं किस बंदत हो सकते हैं क्योंकि ओस समय दे विच जेड़े होर कोई पीखन शाह जापीख उनना दा जिकर सानों नहीं मिलदा सुरोताँ जे जरूर मिलदा है कि परवारक नाम अनना दा शाह पीख सी पर बाद विच लोका ने पीखन शाह करना शुरू कर देता तो जेड़ा सरमाद ना न तो बहुत ज़ादा प्रवाबच सी खेर ये वी एक बहुत वड़ा खोज़ दाविश है सरमाद उस तो बाद दिल्ली आजम है ते दिल्ली उस ले बादशा शाजहान है शाजहान ने अपने पुत्रानों वक वक अलाके जड़े ने वंड के दे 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 ने जड़ दिल्ली दा अलाका जड़ा उस ले बेटे दारा शिको को अला है दक्छन दे विच खोड़ाया स्वहर ब redenнов विशयाँ है उसने सारे पुत्रान को अपने जड़े ने राज दे आलाके जड़े ने वक वक अले जड़े जिड़ा दाराश को है इस दे बारे बहुत सार यहां लिखता है छोरी बहुत कुछ मिल चांदा है कि ए सूफी फकीरां दे नाल जोगियां दे नाल एतों तक के होर भी तरमां दे कह सकते के रहानी आगवां दे नाल बड़े चंगे सबंद बनाके रखता सी तो गुदरतन एदे जिड़े सबंद ने ओस सरमाद दे नाल भी बनगे ते सरमाद नू लिजाके ही इसने अपने पिता शाजहान नू मिलाया उस तो बाद दो तेन थामाद एवी जिकर होंदा है के शाजहान जिड़ा है वो खुद सरमाद नू मिलन दे वास्ते आउंदा रहा है जिनना चेरे शाजहान जिड़ा रहा है उन्ने समय तक सरमाद दिली दी जामा मस्जिद दे को तकरीबन आपने कैसा दी हो के आपने मत जा अपनी विचारता दा परचार करदा रहा है शाजहान दी मौत तो बाद औरंग जेब जिड़ा है वो एक वक्राइत हास है पर असी जान दे उस ते बारे सारे हैं के औरंग जेब जिड़ा उपने प्रामादा कतल करदा है ते कतल करन तो बाद ओ आलमगीर औरंग जेब दिल्ली ते तखद वपर बैठ जनदा है जो दो दिल्ली तखद अपर बैठ जनदा है ठी आरनेज Wonderful दी बेटी जडी के जब लिन सा है एवि सर्माद को बहुत ज्यादा परबावत है ता जिकर वी समनों बहुत सारे सिरुतों देज मिल जनदा है और एक वरी ता ओरंग जेव जड़ा है, और खुद जो जो दो जाम्मा मस्जिद जान्द है, ता ऊसो बिले सरमतनू मिलता भी हैं और जेकर शुरूता दोर हो ता ओरंग जेव फिस्तो पर भावत है पर जियों जियों वकत बीदा जा रहा है तियों तियों औरंग जेव दे दरबार दे विच जेड़े कटड़ शरा ना सबंदत जेड़े उस दे एक सला कारने ओ औरंग जेव नो बार बार ऐस गाल दे पर मजबूर कर रहने के बाकी जेड़े फिरके जिनना दे विच इसलाम जिए जिड़ी शेरा जहाँ इसलाम दी समझ दे उनसार जिनना दा कार विहार नहीं हगा। उननों दीनने इसलाम दे मिच ले आंदा जावी जहाँ उनननों दी पर जल्म कीता जावी। लेना देविच जेड़ा हैगा खास करके खासा मसूं फरुपी उस बाद उता बेटा सेफू दिन फरुपी और खास करके काउसा दियों कि अउरंड जेव दे दरबार देविच एककफास उस दा काई सागत दियों कि सलाकर भी कहसा दियों ते जीदा काफी पर बहावी सी ओसी मुला महवद कवी और जड़ा कवी है ए सरमाद देनाल पहले ही खार के इंद खानदा सी क्योंकि एक मैफल दे विच ए सरमाद दे स्वालन दे जवाब नहीं सी दे सक्या ते ए ता पहले ही चांदा सी कि मैं उस दे को लो लाजवाब हो चुका है किसे ना किसे रूप दे विच उसनों खत्म करवाया जा सके तो एक वार और जेव एसनों कोल जदो गया ता उसने एसनों एक स्वाल कीता कि तू नंगा क्यो रही ने क्योंके बहुँ सारे इतहासिक्स रोतां दे चपड़ो ता जदो सरमद नू कतल कीता जांदा है और उना दे सिलसले दे शबदां दे विचे शहीद कीता जांदा है ता उस वे ले जेडे फत्वे उदे उपर लगाये जांदे उनना दे विचे उस्ता पहला गुना है क्यों न गन रहींदा है ते सरमद दे बारे जेडे верtha लाप theo आंदे सरमद दे नौ दे आल विचे सरमद दे बारे एक वक्राजा दौह रूप सिर्जईा गया पर उस तो ऐ सपष्टो अजब्र जंदा है उन्हों ओदे जड़े सिलसले दे जाँ उन्हों मनणवाले लोक ने उन्हा अपनिया लिखतां दे विचे इसमें कोतक दे रूप दे विचे जाएक करामाद दे रूप दे जेस तरह पेश कीता है कि जदो औरंग जेव ने जाके सरमाद नू एगा लकाई के तू नंगा क्यों रही ना है ताँ ओस वेले सरमाद ने अपना कंबल जड़ा लागे पया सी ओचोक के बखाया ते ओदे थले औरंग जेव दे प्रामाद दे खून दे ना लातपत होई सेर पये सी तो उनना ने जड़ा सरमाद सी उसने औरंग जेव नू एदास दिता के तू किनना जलम कीता है और उसने बकाईदा एक शेर भी लिखिया के जिस खुदा ने तुझे ताजे जहां बानी दिया है जेस प्रमाद माने ते इनू एद दुनिया दा जड़ा ताज दिता है ते उसी खुदा ने मुझे सामाने परेशानी दिया है ते उसे प्रमाद माने मिनू जड़ा दा चिंतन करंदा कह सक दियो के ओ जम्मेवारी मिनू ओ कह सक दियो के मेरे दियो पर किरपा कीती है फिर कि गिन्दा देखा जिसे पुर आईब उसको दिया लबास तेरे वर गे आईब मांदी परे मनुख दे लबास जड़ा रहे और गुनाहा नू टाक नहीं सकता। पुर्राए उर्यानी दिया है ते साड़े कुल बेशक तेरे वरगा शाही लबास नहीं है पर सानू परमातमादा चिंतन दिता हुए है। के बेशक जड़ी कटड़ शरा है उदी हार हुन दी जा रही है ते मैं इस ता कोई गम नहीं है क्यों मैं अपनी जिंदगी अपने असाफ देना जी रहे है। के इंदा सर्मद को कोई गम नहीं दी की शिकस्त पर इमान सजदे कर दिया है क्चश्म मस्त पर। पि मैं ता सारा उस पर मातमा दी रुहानी नजद नो सब कुछ जड़ा उसे मरपत कर चुका है। तो अखीर जदो औरंग जेव नो ए पता लग गया के जड़ा सर्मद है उस दे उस दाइरे दे विचे नहीं शामल होएगा। तो अखीर फिर एस नो लाल के लिए दे अंदर बलाया गया। तो अखीर एस दे सामने जड़े सीगी ओ तिन गल्ला जाँ तिन श्कायट जेड़ियां औरंग जेव दे दरबारियां ने लगाई हैं सी एदे सामने रख दितीयां। उन्हा दे विचे तेन श्कायट जो पहली सी के तू नंगा क्यों रहिएना है। दूसरी शिकायसी के तू कलमा पूरा नहीं पढ़ता और अद्धा कलमा पढ़ता कुना है। तीसरी शिकायसी के तू शब मेराज नहीं मांदा। उसने पहला जवाब ए दिता के बेशक इसलाम दी किसे वी किताब दे विच जरूरी नहीं है के मनोख की पहने पर जे मैं नंगा रही नहीं ताँ एस दे विच ताहनू कोई तंगी नहीं होनी चाही दी क्यों के होर भी फिरक्यां दे जो बहुत सारे लोग में जड़े बस्तर नहीं पहन दे हैं दूसरी गल के तू कलमा अद्दा क्यों पढ़ दा है जो अद्दा कलमा पढ़ दा है ते उस तासी कहा ला इलाज इस ता बतल बहुत कुछ नहीं है जो तो पूरा पढ़ दे है इल्ला परमातमा तो बिना और कहीं दा सी मैं अद्दा कलमा एश करके जावेगा मैं पूरा पढ़ना शुरू कर दे मनदा। जड़ी मस्जदे अक्सा हैं उत्थों जड़े ने महम्मद साब शब मरास पाब है के स्वर्गन उन्ना ने उत्थों जड़ा गए। जड़ा जड़ा से गा वो फिर्मान जड़ी कर दे खाब है। और शुक्रवार वाले देने, तकरीबन ओदन जड़ी तरीक है साड़े सुरूतां देविच, जड़े इसलाम दे सुरूत ने, ओ मांदेने के अठारा, जड़ा अरब्यु आखर ते दास सो, कै सकतर हीजरी, जड़े इसलाम दे इसलाम दे साड़े, जड़े इसलाम देने, तकरीबन ओदन जड़े, जड़ा अरब्यु आखर ते लगार वास्ते ले जाया गया, कतल करन्दे समें सरमाद ने जड़ा एक शेर जड़ी परमपरा जड़ी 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 रवायत है के जड़ा पढ़या ओदे विच उसने ये दस्या के उमर अस्त के अवाज जाए मनसूर कुनदशिद के बहुत चेर हो गया है क्योंके बेशक शमस तबरेश सी जा मनसूर सी कोज सूफी होर फी जड़े ऐसे तरह समेद हुकुमरान नावलों कतल कर देते गए जा शेहीद कर देते गए ते सरमाद जड़ा सी का उसने उस शेहर दे विच एही गल की उमर अस्त के अवाज जाए मनसूर कुनदशिद मन आज सरे रा दारे रसन रा पर अज मेरा दिल करदा है के मैं अपना आप कुरबान करके मनसूर दी उस शेहादत नो फिर दुनिया दे विच जग जाहर करदा है सो एस तरह दे नाल सोला सो काट इस स्वी दे विच औरंग जेव दे होकम दे नाल एस सरमाद नामक फकीर नो शहीद कर दे दुनिया के बेंतिया परवान फत्ते दी सांज प्यार साहता करना जी वाह गुरची का खालसा वाह गुरची की फत्ते कर दो है